लक्ष्य एक अनोखी पहेली जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। चाँद भी बादलों के बीच छिपा था और घनी अंधेरी रात में अकेली सड़क पर सैंडल की टप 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 आवाज करती हुई एक रिया चलती जा रही थी। अरे, ये ओवरटाइम भी ने बहुत परेशान कर रखा है और ऊपर से पापा मम्मी की डांट भी ना, ये ही मन में बुदबुदाते हुए चलती जा रही थी। एक हाथ में पर्स और एक हाथ में मोबाइल पर फोन लगा रही थी। अरे, ये नेटवर्क को अभी जाना था, मम्मी पापा फिर परेशान हो रहे होंगे कि। इसके बाद फोन में मैसेज कर को रिया ने पर्स में रख दिया और जल्दी जाने के चक्कर में रिया ने मेन रोड से कच्ची सड़क की तरफ से चलने का फैसला किया। वैसे तो उस कच्ची सड़क पर आना जाना लगा रहता, पर कुछ दिनों से लोगों ने उस कच्ची सड़क का इस्तेमाल कम कर दिया था और रिया इस बात से अनजान थी। पर घर जल्दी भी पहुंचना था, पर आज सड़क औरों दिन के मुकाबले काफी सुनसान लग रही थी। सैंडल की टप टप करती हुई आवाज उसे साफ सुनाई दे रही थी। उसे थोड़ा अजीब तो लग रहा था, पर क्या करती वो अब चलते चलते इतनी दूर भी आ गई थी। वैसे तो वो एक साहसी लद्दाखी थी, इसलिए उसे कोई डर नहीं लग रहा था, पर वो अब जल्दी जल्दी कदम बढ़ा ही रही थी। चलते चलते वो एक बड़े पार्क के करीब आ गई थी। वैसे तो वो पार्क दिन में जितना खूबसूरत लगता था, रात में उतना ही डरावना, और आज तो इस सुनसान रास्ते के बीच ये पार्क काफी डरावना लग रहा था। रिया तो सोच रही थी कि जल्दी ये रास्ता पार हो जाए, बस कि तभी उसे किसी की चिल्लाने की आवाज आई, छोड़ा दो, मुझे जाने दो, मुझे जाने दो। रिया कुछ देर उस आवाज के बारे में सोची, फिर अनसुना करके चलने लगी, पर फिर दोबारा आवाज आई, कोई है, कोई है, बचाओ मुझे, बचाओ मुझे। इस बार रिया ने अपने आप को रोक नहीं पाई, क्योंकि वो किसी को तकलीफ में नहीं देख सकती। और रिया ने पार्क के अंदर जाने का निर्णय लिया। रिया तो पार्क के अंदर आ गई। रिया, तू तो किसी को बचाने के पार्क में आ गई, मगर तुझे खतरा हुआ तो तुझे कौन बचाएगा? लेकिन अंदर जाकर देखना तो पड़ेगा कि अंधेरी रात में कौन मुसीबत में पुकार रहा है। आगे बढ़ते हुए रिया एक झाड़ियों में उलझ गई। आ! रिया ने देखा कि मैं खून लगा था। रिया तो घबरा गई, मगर तो भी हिम्मत लेते हुए आगे बढ़ने का निर्णय लिया और वो आगे बढ़ा ही रही थी कि उससे किसी की आवाज सुनाई दी। उसने जब ध्यान से देखा तो उसे दो लोग दिखे जो एक जवान जख्मी लदड्ढकी को घेर रखे थे। शायद यही लदड्ढकी चिल्ला रही थी। रिया को उनका चेहरा तो नहीं दिखा, मगर जो आगे मंजर चल रहा था बड्ढा भयानक था। उसने देखा कि उनमें से एक ने उस लड़की का सर अपने हाथ से पकड़ा कर उठा दिया और उसके बाद उसका सिर हाथ से दबाकर फोड़ दिया और पार्क में एक आवाज सी गूंज उठी। चारों तरफ खून छटक कर बिखरने लगा, आंखें लटक गई और कुछ सेकंड में ही वो लड़डे की छपटाती रही और कुछ समय बाद वो बेरहम सी उसकी मौत हो गई। वे उसको फाड़ चिरह करके खाने लगे, गच गच चप चप। और रिया की मानो तो अंदर आत्मा ही डर गई। उसके मुंह से चीख निकले ही वाली थी।
मगर वो इस मंजिर से रिया की चीख भी उसके गले में अटकर ही रह गई। अब रिया के पैर अपने आप पीछे होने लगे और रिया धीरे धीरे कर पार्क से बाहर जाने लगी कि तभी उसके पर्स के अंदर रखी मोबाइल की रिंगटोन बजने लगी। Two no, two two no two no, जिसकी आवाज़ से वे दोनों हैवानों की नज़र रिया की तरफ़ चली गई। अब वे रिया की तरफ़ कूद पड़ी रहे, पर रिया ने भी उन हैवानों को अपनी तरफ़ आते हुए देख लिया था। रिया भी अब जितना हो सके उतना तेज दौड़ने लगी, मगर पेढ़ों की निकली जड्ढों में रिया का एक पैर फंस गया, जिससे वो धड़ाम से ज़मीन पर गिर पड़ी डैडी। आ, अहा। रिया को मामूली चोट ही लगी थी, मगर उसने जैसे ही पीछे देखा तो उसके सामने वे हेवान खड़ी डीढ़े थे। उन दोनों में से एक लड़े डैकी भी थी और उनके बदन में खून ही खून लगा हुआ था और उनकी लंबी सी जबान लटकी हुई थी और उनके मोटे से हाथ जिस पर कुछ निकला हुआ था और उनकी आँखों की पुतलियाँ भी नहीं थी। उनमें से एक के हाथ में उस लड्डकी का हाथ पकड़े हुए कच्चा चबा रहा था। वो रिया की तरफ़ धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे। रिया भी रेगनते हुए पीछे हो रही कि तभी उनमें से एक हैवान जो कि एलडी की थी, उसने रिया के सिर को अपने हाथों के बल से उठा लिया। अब रिया अपने सर को छुड़ाने की कोशिश की मगर असफल रही। उस हैवान ने रिया का सिर पकड़ डियाट कर उठा दिया और सिर को हाथों से दबाने लगी कि तभी रिया भी उन ख्यालों में खो गई जिसमें लोग मारने के कुछ क्षण पहले खो जाते हैं। रिया भी अब बेहोशी की हालत में जा रही थी। अब उसके आँखों में धीरे धीरे अंधेरा सा छा रहा था कि तभी उसके सामने कोई तेज की रोशनी आती है और रिया धड़ाम से नीचे गिर पड़े देती है। जैसे तैसे वो कुछ होशों हवास में एक पेड़ के नीचे बैठ जाती है और कुछ देर बाद वह बेहोश हो जाती है। जब रिया को होश आता है तो उसके सामने एक नकाब कोस उसको जागा रहा होता है और वे दोनों हैवान मारे हुए पड़े डेडे होते हैं। एक के मुँह पर तेज धार चीज़ धसी होती है और उसका हाथ भी काटा होता है और दूसरा का तो गला धड़ से अलग होता है। आखिर कौन है ये नकाब कोस? आखिर वो इस पार्क में कैसे आया और वो दोनों हैवान कौन थे? यह सब जानने के लिए कहानी का अगला भाग part टू देखे सिर्फ़ Tendyindo पर। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।